हर साल 8 जून को विश्व मस्तिष्क tumour दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने के पीछे उद्देश्य है कि लोगों को ब्रेन tumour के बारे में जागरूक करना। आज के समय में अधिक ख़राब लाइफस्टाइल के कारण किडनी, फेफड़े, हार्ट संबंधी कई रोगों का शिकार हो जाते हैं। इनमें से है एक ब्रेन tumour. विश्व brain tumour day की शुरुआत जर्मन brain tumour एसोसिएशन की स्थापना उन्नीस में हुई थी। उस समय 14 देशों के 500 सदस्यों ने एसोसिएशन में अपना रजिस्ट्रेशन कराया था। एसोसिएशन विश्व भर में ब्रेन tumour के पेशेंट्स और उनके परिवार के सहयोग के लिए था। इसके साथ ही साल 2000 से हर साल विश्व brain tumour दिवस मनाया जाता है। क्या है ब्रेन tumour? मस्तिष्क में कोशिकाओं के असामान्य रूप से बढ़ने पर जो गांठ बन जाती है, उसे ही ब्रेन tumour कहते हैं। ब्रेन tumour के लक्षण: आंखों में धुंधला दिखाई देना, बोलने में परेशानी होना, चलते चलते अचानक लड़खड़ाना। ब्रेन tumour का इलाज कुछ चीज़ों को ध्यान में रखकर किया जाता है, जिसमें tumour का प्रकार, स्थिति, आकार कितना फैला हुआ है, कोशिकाएं कितनी असामान्य हैं आदि देखकर किया जाता है।